योग अभ्यास करने के साथ साथ प्रित्वी और जीवन के दूसरे मूल तत्वों से जुड़े रहने से भी जीवन में बहुत मजबूती आएगी और ये बहुत ज़रूरी है कि आप मजबूती से जिये मजबूत होने का मतलब सिर्फ मानस्पेशियों की ताकत होना नहीं है आपके अंदर जीवन की बुनियादी बनावट मजबूत होनी चाहिए न सिर्फ सेहत के लिए न केवल बैक्टिरिया, वाइरस और दूसरी बिमारियों के बाहरी आक्रमनों से लड़ने के लिए बलकि आध्यात्मिक प्रक्रिया के लिए भी एक मजबूत और स्थिर शारेरिक सिस्टम बहुत जरूरी है ताकि जब आप अपनी उर्जा को प्रज्वलित करें, जब आप अपनी प्रतिभा को खोलें, तब चोटना पहुँचे शारेरिक बनावट का एक बहुत ही स्थिर मंच शारेरिक बनावट से मेरा मतलब शरीर और उर्जा सिस्टम दोनों से है अगर आपका आधार मजबूत हो, तो ये उँचाई पाना संभव हो जाता है अगर आपके नीचे की जमीन स्थिर होगी, तभी आप उचा उढ़ना चाहेंगे अगर आप जहां खड़े हैं, वो स्थिर नहीं है, अगर मंच स्थिर नहीं है तो नाचना तो भूल जाहिए, आप चल भी नहीं पाएंगे आप इतना डर जाएंगे की आप लेट जाना चाहेंगे, क्योंकि मंच अस्थिर है तो ऐसा हर जगा दिखता है, कितने सारे लोगों ने जिन्होंने अपनी भीतरी प्रतिभा के तार को छेड़ कर अपने प्रदर्शन को उचा उठाया दुर्भा के से उन्हें भारी अस्थिरताएं और गहरे दुख पहुँचे है, कितने सारे कलाकारों ने आत्माहत्या कर लिए, कितने सारे मानसिक विकलांगताओं से बिढ़े थे इसकी बुनियादी वजह बस यही है, कि उन्होंने अपनी प्रतिभा के तार को छुआ और प्रतिभा के सैलाब ने उन्हें भारी नुकसान पहँचा है सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्होंने एक मजबूत और स्थिर आधार नहीं बनाया था मजबूती और स्थिर्ता के साथ जीवन जीना बहुत ज़रूरी है इसके लिए बेशक अभ्यास ज़रूर हैं पर उनके अलावा प्रकृती के पांचों तत्वों प्रित्वी, चल, वायू, अगनी और आकाश की संपर्ग में रहना होगा इसके बिना आप शरीर को मजबूत नहीं कर पाएंगे इन दिनों लोग छोटे-छोटे कमरों में रह रहे हैं जहां दापमान हमेशा 79 या 70 डिगरी फारनाइट होता है ये जीने का तरीका नहीं है ये बहुत जरूरी है कि आप दुनिया के तरीकों से चुणें दुनिया के तरीकों से मेरा मतलब ये नहीं है कि मुंबई, नुयॉयॉर्क या लॉस एंजल्स में क्या हो रहा है वे तरीके अलग है दुनिया के तरीके कुछ इस तरह है दुनिया में हवा है, ठंड है, पानी है यहां आग है, ये तमाम चीज़े है दुनिया के तौर तरीकों से चुड़ना बहुत बहुत ज़रूरी है आईए इसे ठीक से समझे दुनिया के तरीके यानि हमारे बनाए तरीके नहीं है दुनिया के तरीके दुनिया का स्वभाव है उनके संपर्ग में रहना बहुत बहुत ज़रूरी है मानवा बादी को कुछ इस तरह फैलाना, ताकि उन्हें उन तथा कथित आराम दायक क्यूबिकल में न रहना पड़े, जिससे सिस्टम कमजोर हो रहा है, अपने अंदर एक बहुत मजबूत जीवन बनाना जरूरी है. जब आप ऐसा करेंगे, सिर्फ तभी आपकी रचनात मकता बढ़ पाएगी, आपके काम असरदार होंगे, और सबसे उंचा आध्यात्मे का नुभव पाने के लिए भी एक स्थिर शरीर जरूरी है, वरना उंचा उठते ही कुछ तूट-फूट हो जाएगी. ये मेरी कामना और आश्रवाद है कि आप सभी मजबूती से जीए.